Sahitya Nidhi में सुनिए कृष्ण चंद्र जी की एक बेहद मशहूर कहानी कालू भंगी, जो सामाजिक व्यवस्था पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। तो शुरू करें कहानी। मैंने इससे पहले हजार बार कालू भंगी के बारे में लिखना चाहा है, लेकिन मेरी कलम हर बार ये सोचकर रुक गई है कि कालू भंगी के संबंध में लिखा ही क्या जा सकता है। भिन्न भिन्न कोणों से मैंने उसके जीवन को देखने, परखने, समझने की कोशिश की है, लेकिन कहीं वो टेढ़ी रेखा दिखाई नहीं देती जिससे कोई दिलचस्प कहानी बन सकती हो। दिलचस्प होना तो एक और, कोई सीधी सादी फीकी रूखी कहानी भी तो नहीं लिखी जा सकती कालू भंगी के संबंध में। फिर न जाने क्या बात है, हर कहानी को आरंभ करते हुए मेरे मस्तिष्क में कालू भंगी आ खड़ा होता है, मुझसे मुस्कुरा कर पूछता है, छोटे साहब मुझ पर कहानी नहीं लिखोगे? कितने वर्ष हो गए हैं तुम्हें लिखते हुए? आठ वर्ष। कितनी कहानियाँ लिखी हैं तुमने? साठ और दो बासठ। मुझमें क्या बुराई है छोटे साहब, तुम मेरे बारे में क्यों नहीं लिखते? देखो कब से मैं उस कहानी की प्रतीक्षा में खड़ा हूँ। तुम्हारे मस्तिष्क के एक कोने में एक समय से हाथ बांधे खड़ा हूँ छोटे साहब, मैं तो तुम्हारा पुराना सेवक हूँ कालू भंगी। आखिर तुम मेरे बारे में क्यों नहीं लिखते? और मैं कुछ उत्तर नहीं दे पाया। इतना सीधा सपाट जीवन रहा है कालू भंगी का कि मैं उसके संबंध में कुछ भी तो नहीं लिख सकता। ऐसा नहीं है कि मैं उसके बारे में कुछ लिखना नहीं चाहता। वास्तव में बहुत देर से मैं कालू भंगी के संबंध में लिखने का विचार कर रहा हूँ, परंतु कभी लिख नहीं सका। हजार कोशिशों के बावजूद नहीं लिख सका। इसलिए आज तक कालू भंगी अपनी पुरानी झाड़ू लिए, अपने बड़े बड़े नंगे घुटने लिए, अपने फटे फटे खुरदुरे बेढंगे पाँव लिए, अपनी सूखी टांगों पर उभरी दरीदें लिए, अपने कूल्हों की उभरी उभरी हड्डियां लिए, अपने भूखे पेट और उसकी सूखी चमड़ी की काली सलवटें लिए, अपनी मुरझाई हुई छाती, धूल से अटे बालों की झाड़ियाँ लिए, अपने सिकुड़े सिकुड़े होठों, फैले फैले नैनों, झुर्रियों भरे गालों और अपनी आंखों के अंधकार में गढ़ों के ऊपर नंगी चिंदियां उभारे मेरे मस्तिष्क के कोने में खड़ा है। अब तक कई पात्र आए और अपनी जीवनियां बताकर अपना महत्व जताकर चले गए। सुंदर स्त्रियां, सुंदर काल्पनिक मूर्तियां, शैतान के चेहरे इस मस्तिष्क के रंग रोगन से परिचित हुए। इसकी चार दीवारी में अपने दीपक जलाकर वे चले गए, लेकिन कालू भंगी बराबर अपनी झाड़ू संभाले उसी तरह खड़ा रहा। उसने उस घर के भीतर आने वाले प्रत्येक पात्र को देखा है। उसे रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए, प्रेम करते हुए, घृणा करते हुए, सोते हुए, जागते हुए, कहकहे लगाते हुए, व्याख्यान देते हुए, जीवन के हर रंग में, हर सतह पर, हर मंजिल में देखा है। बचपन से बुढ़ापे और बुढ़ापे से मृत्यु तक उसने हर अपरिचित को इस दर, घर के दरवाजे के भीतर झांकते हुए देखा है।
और उसे भीतर आते देखकर उसके लिए रास्ता साफ कर दिया है और स्वयं परे हट गया है। एक भंगी की तरह हटकर खड़ा हो गया है। यहाँ तक कि कथा आरंभ होकर समाप्त भी हो गई, यहाँ तक कि पात्र और दर्शक दोनों विदा हो गए हैं, लेकिन कालू भंगी उसके बाद भी वहीं खड़ा है। अब केवल एक पग उसने आगे बढ़ा लिया है और मस्तिष्क के बीच में आ गया है ताकि मैं उसे अच्छी तरह देख लूँ। उसकी नंगी चिंदियाँ चमक रही हैं, होठों पर एक मूक प्रश्न है। एक समय से मैं उसे देख रहा हूँ, समझ में नहीं आता क्या लिखूंगा इसके बारे में, लेकिन आज ये भूत ऐसे नहीं मानेगा। इसे कई वर्षों तक टाला है, आज इसे भी विदा कर दूँ। मैं सात वर्ष का था जब मैंने पहली बार कालू भंगी को देखा। उसके बीस वर्ष बाद जब वो मरा, मैंने उसे इसी हालत में देखा। कोई फर्क ना था, वही घुटने, वही पाँव, वही रंगत, वही चेहरा, वही चिंदियाँ, वही टूटे हुए दांत, वही झाड़ू जो मालूम होता था माँ के पेट से उठाए चला आ रहा है। कालू भंगी का झाड़ू उसके शरीर का एक अंग लगती थी। वह प्रतिदिन रोगियों का मलमूत्र साफ करता था, डिस्पेंसरी में फिनाइल छिड़कता था, फिर डॉक्टर साहब और कंपाउंडर साहब के बंगलों की सफाई किया करता था। कंपाउंडर साहब की बकरी को और डॉक्टर साहब की गाय को चराने के लिए जंगल में ले जाता था और दिन ढलते उन्हें वापस अस्पताल में ले आता और उन्हें थान पर बांधकर अपना खाना तैयार करता और उसे खाकर सो जाता। बीस वर्ष से मैं उसे यही काम करते हुए देख रहा था, प्रतिदिन नियमपूर्वक। इस बीच वो कभी एक दिन के लिए भी बीमार नहीं हुआ। ये बात आश्चर्यजनक अवश्य थी, लेकिन इतनी भी नहीं कि केवल इसी के लिए एक कहानी लिखी जाए। खैर, ये कहानी तो ज़बरदस्ती लिखवाई जा रही है। आठ वर्ष से मैं इसे टालता आया हूँ, लेकिन ये व्यक्ति नहीं मानता, ज़बरदस्ती से काम ले रहा है। ये अत्याचार मुझ पर भी है और आप पर भी। मुझ पर इसलिए कि मुझे लिखना पड़ रहा है, आप पर इसलिए कि आपको इसे पढ़ना पड़ रहा है। लेकिन इसमें यदि ऐसी कोई बात है ही नहीं जिसके लिए सिरदर्दी मोड़ ली जाए। लेकिन क्या किया जाए, कालू भंगी की मौन दृष्टि के भीतर एक ऐसा विनय निहित है, एक ऐसी विवश मूकता, ऐसी गहराई है कि मुझे उसके बारे में लिखना पड़ रहा है। और लिखते लिखते ये भी सोचता हूँ कि उसके जीवन के संबंध में क्या लिखूँगा। कोई पहलू भी तो ऐसा नहीं जो, जो दिलचस्प हो, कोई कोना ऐसा नहीं जो अंधकारमय हो, कोई कोण ऐसा नहीं जो चुंबक जैसा आकर्षण रखता हो। फिर न जाने क्यों वो आठ वर्ष से लगातार मेरे मस्तिष्क में खड़ा है। इसमें उसकी हठधर्मी के अतिरिक्त तो कुछ नजर नहीं आता। मैंने जब आंगी की कहानी में चांदनी के खलिहान सजाए थे और यरकानियत के रोमांचकारी कोण से संसार को देखा था, उस समय भी ये यहीं खड़ा था। जब मैंने रोमांच के आगे पग बढ़ाए और हुस्न और हैवान की रंग बिरंगी दशाएं देखता हुआ टूटे हुए तारों को छूने लगा, उस समय भी ये यहीं खड़ा था। जब मैंने बालकनी से झांक कर अन्नदाताओं की निर्धनता देखी और पंजाब की धरती पर खून की नदियां बहते देखकर अपने वहशी होने का ज्ञान प्राप्त किया, उस समय भी ये मेरे मस्तिष्क के दरवाजे पर खड़ा था, चुपचाप बिना हिले डुले।
मगर अब ये अवश्य जाएगा, अब इसे जाना ही होगा। अब मैं इसके बारे में लिख रहा हूँ। भगवान के लिए नीरस फीकी सी कहानी आप भी सुन लीजिए, ताकि ये यहाँ से दूर दफन हो जाए और मुझे इसकी गंदी संगत से छुटकारा मिल जाए। और यदि आज भी मैंने इसके बारे में न लिखा और न आपने इसे पढ़ा तो ये आठ वर्ष बाद भी यहीं जमा रहेगा और संभव है जीवन भर यहीं खड़ा रहे। लेकिन परेशानी तो ये है कि इसके संबंध में लिखा क्या जा सकता है। कालू भंगी के माँ बाप भंगी थे और जहाँ तक मेरा विचार है इसके सब पूर्वज भंगी थे और सैकड़ों वर्ष से यही रहते आए हैं, इसी दशा में इसी तरह। फिर कालू भंगी ने शादी न की थी, उसने कभी प्रेम न किया था। आश्चर्य तो ये है कि वो कभी अपने गांव के बाहर नहीं गया था। वो दिन भर अपना काम करता और रात को सो जाता और प्रातः उठकर फिर अपने काम में जुट जाता। बचपन से ही वो इसी प्रकार करता चला आया था। हाँ, कालू भंगी में एक बात अवश्य दिलचस्प थी, वो यह कि उसे अपनी नंगी चिंदियाँ पर किसी जानवर जैसे गाय या भैंस की जिह्वा फिराने में बड़ा आनंद आता था। प्रायः दोपहर के समय मैंने उसे देखा कि नीले आकाश तले हरी घास के मखमल जैसे फर्श पर खुली धूप में वो अस्पताल के पास के एक खेत की मेड़ पर उकड़ू बैठा था और गाय उसका सिर चाट रही है बार बार, और वो वहीं अपना सिर चटवाते चटवाते ऊँग ऊँग कर सो गया है। उसे इस प्रकार सोते देखकर मेरे हृदय में प्रसन्नता का एक विचित्र सा भाव उजागर होने लगता था और विश्व के थके थके स्वप्निल सौंदर्य का भ्रम होने लगता था। मैंने अपने छोटे से जीवन में संसार की सुंदरतम स्त्रियां, नवजात कलियां, संसार के सुंदरतम दृश्य देखे हैं, लेकिन न जाने क्यों ऐसी सरलता, ऐसा सौंदर्य, ऐसी शांति किसी दृश्य में नहीं देखी। जब मैं सात वर्ष का था और वो खेत बहुत बड़ा और विस्तृत दिखाई देता था और आकाश बहुत नीला और निर्मल और कालू भंगी की चिंदियाँ शीशे की तरह चमकती थीं और गाय की जिह्वा धीरे धीरे उसकी चिंदियाँ चाटती हुई जैसे उसे सहलाती हुई कुसुर कुसुर का स्वप्निल स्वर उत्पन्न करती जाती थी। जी चाहता था मैं भी उसी तरह अपना सिर घुटाकर उस गाय के नीचे बैठ जाऊं और ऊँघता ऊँघता सो जाऊं। एक बार मैंने ऐसा करने की कोशिश भी की तो पिताजी ने मुझे वो पीटा वो पीटा और मुझसे अधिक कालू भंगी को वो पीटा कि मैं भय से चीखने लगा कि कालू भंगी उनकी ठोकरों से मर ना जाए। लेकिन कालू भंगी को इतनी मार खाकर भी कुछ ना हुआ। दूसरे दिन वो नियमानुसार झाड़ू देने के लिए हमारे बंगले में मौजूद था। कालू भंगी को जानवरों से बड़ा लगाव था। हमारी गाय तो उस पर जान छिड़कती थी और कंपाउंडर साहब की बकरी भी। यद्यप बकरी बड़ी बेवफा होती है, नारी से भी अधिक, लेकिन कालू भंगी की बात और थी। उन दोनों पशुओं को पानी पिलाए तो कालू भंगी, चारा खिलाए तो कालू भंगी। वे उसके एक एक संकेत को इस प्रकार समझ जाती जैसे कोई व्यक्ति किसी मनुष्य के बच्चे की बातें समझता है। मैं कई बार कालू भंगी के पीछे गया हूँ। जंगल के रास्ते में वो उन्हें बिल्कुल खुला छोड़ देता था, लेकिन फिर भी गाय और बकरी दोनों उसके कदम से कदम मिलाए चले जाते थे, जैसे तीन मित्र सैर करने निकले हों।
रास्ते में गाय ने हरी घास देखकर मुंह मारा तो बकरी भी झाड़ियों से पत्ती खाने लगी। कालू भंगी है कि सुम्बलू तोड़ तोड़ कर खा रहा है और बकरी के मुंह में डाल रहा है और स्वयं भी खा रहा है और आप ही आप बातें कर रहा है और उससे भी बराबर बातें किए जा रहा है। और वे दोनों पशु भी गुर्रा कर, कभी कान फटफटा कर, कभी पाँव हिलाकर, कभी दुम दबाकर, कभी नाच कर, कभी गाकर हर प्रकार से उसकी बातों में भाग ले रहे हैं। अपनी समझ में तो कुछ नहीं आता कि ये लोग क्या बातें कर रहे थे। फिर कुछ क्षणों के बाद कालू भंगी आगे चलने लगता तो गाय भी चरना छोड़ देती और बकरी झाड़ी से परे हट जाती और कालू भंगी के साथ साथ चलने लगती। आगे कहीं छोटी सी नदी आती या कोई नन्हा सा चश्मा तो कालू भंगी वहीं बैठ जाता, बल्कि लेट कर वहीं चश्मे के स्तर से अपना होठ मिला देता और पशुओं की तरह पानी पीने लगता। और उसी प्रकार वे दोनों पशु भी पानी पीने लगते, क्योंकि बेचारे मनुष्य तो थे नहीं कि होठों से पी सकते। उसके बाद यदि कालू भंगी घास पर लेट जाता तो बकरी भी उसकी टांगों के पास अपनी टांगें सिकोड़ कर प्रार्थना करने के ढंग पर बैठ जाती और गाय तो इस प्रकार उसके निकट ही बैठती कि मुझे मालूम होता कि वो कालू भंगी की पत्नी है और अभी अभी खाना पकाकर हटी है। उसकी हर नज़र में और चेहरे के हर उतार चढ़ाव में एक शांतिपूर्ण गृहस्थ जीवन झलकने लगता और जब वो जुगाली करने लगती तो मुझे मालूम होता जैसे कोई बड़ी सुघड़ पत्नी करोशिया लिए कशीदाकारी कर रही है या कालू भंगी के लिए स्वेटर बुन रही है। इस गाय और बकरी के अतिरिक्त एक लंगड़ा कुत्ता भी था जो कालू भंगी का बड़ा घनिष्ठ मित्र था। वो लंगड़ा था इस कारण ही अन्य कुत्तों के साथ अधिक चल फिर न सकता था और इसी कारण प्रायः अन्य कुत्तों से पिटता और भूखा रहता और घायल रहता था। कालू भंगी प्रायः उसकी मरहम पट्टी और पालन पोषण में लगा रहता। कभी तो उसे साबुन से नहलाता, कभी उसकी चिचड़ियाँ दूर करता और कभी उसे मक्की की रोटी का सूखा टुकड़ा देता। लेकिन ये कुत्ता बड़ा स्वार्थी था। दिन में केवल दो बार कालू भंगी से मिलता, दोपहर को और शाम को, और खाना खाकर घाव पर मरहम लगवा कर फिर घूमने के लिए चल देता। कालू भंगी और लंगड़े कुत्ते की मुलाकात बड़ी संक्षिप्त होती थी, लेकिन बड़ी दिलचस्प। मुझे तो कुत्ता एक आंख न भाता था, लेकिन कालू भंगी उससे बड़े आदर से मिलता। उसके अतिरिक्त कालू भंगी का जंगल के हर पशु पक्षी से परिचय था। रास्ते में उसके पांव तले कोई कीड़ा आ जाता तो उसे उठाकर झाड़ी पर रख देता, कहीं कोई नेवला बोलने लगता तो वह उसकी बोली में उसका उत्तर देता। तीतर, रतगल्ला, गुटारी, लाल चिड़ा, हर पक्षी की बोली वो जानता था। इस दृष्टि से वो राहुल सांकृत्यायन से भी बड़ा पंडित था। कम से कम मेरे जैसे सात वर्ष के बालक की दृष्टि में तो वो मुझे अपने माता पिता से भी अच्छा मालूम होता था। और फिर वो मक्की का भुट्टा ऐसे मज़ेदार तैयार करता था और उसे इस तरह हल्की आंच पर भूनता था जैसे वो वर्षों से उस भुट्टे को जानता हो। एक मित्र की तरह वो भुट्टे से बातें करता, इस नरमी और प्यार से उससे पेश आता जैसे वो भुट्टा उसका अपना संबंधी या सगा भाई हो।
और लोग भी भुट्टा बूनते थे, लेकिन वो बात कहाँ, ऐसे कच्चे बेस्वाद और मामूल से भुट्टे होते थे वे कि उन्हें बस मक्की का भुट्टा ही कहा जा सकता था। लेकिन कालू भंगी के हाथों में पहुंचकर वही भुट्टा कुछ का कुछ हो जाता और जब वो आग में सिक कर बिल्कुल तैयार हो जाता तो बिल्कुल एक नई नवेली दुल्हन की तरह शादी का जोड़ा पहने सुनहला चमकता नजर आता। मेरे ख्याल से स्वयं भुट्टे को यह अनुमान हो जाता था कि कालू उससे कितना प्रेम करता है, अन्यथा प्रेम के बिना उस निर्जीव वस्तु में उतनी सुंदरता कैसे उत्पन्न हो सकती थी। मुझे कालू भंगी के हाथ के सिके हुए भुट्टे खाने में बड़ा आनंद आता था और मैं उन्हें बड़े मज़े से छुप छुप कर खाता था। एक बार पकड़ा गया तो बड़ी ठुकाई हुई, बेचारा कालू भी पिटा, लेकिन दूसरे दिन वो फिर बंगले पर झाड़ू लिए उसी तरह हाजिर था। और बस कालू भंगी के संबंध में और कोई दिलचस्प बात याद नहीं आ रही। मैं बचपन से जवानी में आया और कालू भंगी वैसे का वैसा रहा। मेरे लिए अब वो कम दिलचस्प हो गया था, बल्कि यूँ कहिए कि मुझे उसमें किसी प्रकार की दिलचस्पी न रही थी। हाँ, कभी-कभी उसका व्यक्तित्व मुझे अपनी ओर खींचता। ये उन दिनों की बात है जब मैंने नया-नया लिखना शुरू किया था। मैं अध्ययन के लिए उससे प्रश्न करता और नोट लेने के लिए फाउंटेन पेन और पैड साथ रख लेता। कालू भंगी, तुम्हारे जीवन में कोई खास बात है? कैसी छोटे साहब? कोई खास बात, अजीब, अनोखी, नई? नहीं छोटे साहब। यहाँ तक तो निरीक्षण कोरा रहा, अब आगे चलिए, संभव है। अच्छा तुम ये बताओ, तुम तनख्वाह लेकर क्या करते हो? हमने दूसरा सवाल पूछा। तनख्वाह लेकर क्या करता हूँ, वो सोचने लगता। आठ रुपये मिलते हैं मुझे। फिर वो उंगलियों पर गिनने लगता है। चार रुपये का आटा लाता हूँ, एक रुपये का नमक, एक रुपये का तंबाकू, आठ आने की चाय, चार आने का गुड़, चार आने का मसाला। कितने रुपए हो गए छोटे साहब? सात रुपये। हाँ सात रुपये। हर महीने एक रुपये बनिया को देता हूँ, कपड़े सिलवाने के लिए उससे कर्ज लेता हूँ ना, साल में दो जोड़े तो चाहिए। और छोटे साहब, कहीं बड़े साहब एक रुपया तनख्वाह में बढ़ा दें तो मज़ा आ जाए। वो कैसे? घी लाऊंगा एक रुपये का और मक्की के पराठे खाऊंगा। कभी पराठे नहीं खाए मालिक, बड़ा जी चाहता है। अब बोलिए, इन आठ रुपयों पर कोई क्या कहानी लिखे? फिर जब मेरी शादी हो गई, जब रातें जवान और चमकीली होने लगती और निकट के जंगल से शहद और कस्तूरी और जंगली गुलाब की लपटें आने लगती और हिरन चौकड़ियाँ भरते हुए दिखाई देते और तारे झुकते झुकते कानों में खुसुर पुसुर करने लगते और किसी के रसीले होंठ आने वाले चुंबनों का ख्याल करके कांपने लगते, उस समय भी मैं कालू भंगी के संबंध में कुछ लिखना चाहता और पेंसिल कागज़ लेकर उसके पास जाता। कालू भंगी, तुमने ब्याह नहीं किया? नहीं छोटे साहब। क्यों? इस इलाके में मैं ही एक भंगी हूँ और दूर दूर तक कोई भंगी नहीं है छोटे साहब, फिर हमारी शादी कैसे हो सकती है? लीजिए, ये रास्ता भी बंद हुआ।
तुम्हारा जी नहीं चाहता कालू भंगी? मैंने दोबारा कोशिश करके कुरेदना चाहा। क्या साहब, प्रेम करने को जी चाहता है तुम्हारा? शायद किसी से प्रेम किया होगा तुमने, जब भी तुमने अभी तक शादी नहीं की। प्रेम क्या होता है छोटे साहब? औरत से प्रेम करते हैं लोग। प्रेम कैसे करते हैं साहब? शादी तो ज़रूर करते हैं सब लोग। बड़े लोग प्रेम भी करते होंगे छोटे साहब, लेकिन हमने नहीं सुना वह जो कुछ आप कह रहे हैं। रही शादी की बात, ये मैंने आपको बता दी है। कैसे होती मेरी शादी आप बताइए। अब हम क्या बताएं खाक। तुम्हें दुख नहीं है कालू भंगी? किस बात का छोटे साहब? हार कर मैंने उसके संबंध में लिखने का विचार छोड़ दिया। आठ वर्ष हुए कालू भंगी मर गया। वो जो कभी बीमार नहीं हुआ था, अचानक ऐसा बीमार पड़ा कि कभी खाट से ही न उठा। उसे अस्पताल में दाखिल कर लिया गया था। वो अलग वार्ड में रहता था। कंपाउंडर दूर से उसके होंठ में दवा उड़ेल देता और एक चपरासी उसके लिए खाना रखाता। वो अपने बर्तन स्वयं साफ करता, अपना बिछाना स्वयं बिछाता, अपना मलमूत्र स्वयं साफ करता और जब वो मर गया तो उसकी लाश को पुलिस वालों ने ठिकाने लगा दिया, क्योंकि उसका कोई वारिस नहीं था। वो हमारे यहाँ बीस वर्ष से रहता था, लेकिन हम कोई उसके सगे संबंधी थोड़े थे, इसलिए उसका अंतिम वेतन भी सरकार ने जब्त कर लिया, क्योंकि कोई उसका वारिस नहीं था। और जब वो मरा उस दिन भी कोई विशेष बात नहीं हुई। प्रतिदिन की तरह उस दिन भी अस्पताल खुला, डॉक्टर ने नुस्खे लिखे, कंपाउंडर ने तैयार किए, रोगियों ने दवा ली और घर लौट गए। फिर रोज़ की तरह अस्पताल भी बंद हुआ और घर आकर हम सबने आराम से खाना खाया, रेडियो सुना और लिहाफ ओढ़कर सो गए। प्रातः उठे तो पता चला कि पुलिस वालों ने दया भाव से कालू भंगी की लाश ठिकाने लगा दी। इस पर डॉक्टर साहब की गाय ने और कंपाउंडर साहब की बकरी ने दो दिन तक कुछ न खाया, न कुछ पिया और वार्ड के बाहर खड़े खड़े बेकार चिल्लाती रहीं। पशुओं की जात थी ना आखिर। अरे तू झाड़ू लेकर आ पहुंचा, आखिर तू चाहता क्या है बता। कालू भंगी अभी तक वहाँ खड़ा है। क्यों भाई, अब तो मैंने सब कुछ लिख दिया, वो सब कुछ जो मैं तुम्हारे संबंध में जानता था, अब भी यहीं खड़े परेशान कर रहे हो। भगवान के लिए चले जाओ। क्या मुझसे कुछ छूट गया है? कोई भूल हो गई है? तुम्हारा नाम कालू, पेशा भंगी, इस इलाके से कभी बाहर नहीं गए, विवाह नहीं किया, प्रेम नहीं किया, जीवन में कोई विशेष घटना नहीं, कोई अचंभा नहीं, जैसे प्रेमिका के होठों में होता है, अपने बच्चे के प्यार में होता है, गालिब के काव्य में होता है, कुछ भी तो नहीं हुआ तुम्हारे जीवन में। फिर मैं क्या लिखूं और क्या लिखूं? तुम्हारा वेतन आठ रुपये, चार रुपये का आटा, एक रुपये का नमक, एक रुपये का तंबाकू, आठ आने की चाय, चार आने का गुड़, चार आने का मसाला, सात रुपये और एक रुपये बनिया का, आठ रुपये हो गए। लेकिन आठ रुपये में कहानी नहीं होती। आजकल तो पचास पचास सौ में कहानी नहीं होती, लेकिन आठ रुपये में तो कोई कहानी हो ही नहीं सकती। फिर मैं तुम्हारे बारे में क्या लिख सकता हूँ?
अब खिलजी ही को लो, अस्पताल में कंपाउंडर है, बत्तीस रुपये वेतन पाता है। पुरखाओं में निचले मध्यम वर्ग के माँ बाप मिले थे जिन्होंने मिडिल तक पढ़ा दिया। फिर खिलजी ने कंपाउंडरी की परीक्षा पास कर ली। वो जवान है, उसके चेहरे पर रंग है। यह जवानी ये रंगत कुछ चाहती है। वह श्वेत लट्ठे की सलवार पहन सकता है, कमीज पर कलफ लगा सकता है, बालों में सुगंधित तेल लगाकर कंघी कर सकता है। सरकार ने उसे रहने के लिए एक छोटा सा क्वार्टर भी दे रखा है। डॉक्टर चूक जाए तो फीस भी झाड़ लेता है और सुंदर रोगणियों से प्रेम भी कर लेता है। वो नूरा और खिलजी की घटना तुम्हें याद होगी। नूरा बीता से आई थी। सोलह सत्रह वर्ष की अल्हड़ जवानी, चार कोस से सिनेमा के रंगीन विज्ञापन की तरह नजर आ जाती थी। बड़ी मूर्ख थी वो। अपने गांव के दो नौजवानों का प्रेम पाए बैठी थी। जब नंबरदार का लड़का दिखाई देता तो उसका मन उधर मुड़ने लगता और वो कोई निश्चय ही न कर पाती। अधिकतर लोग प्रेम को बिल्कुल एक स्पष्ट और निश्चित बात मानते हैं, यद्यप वास्तव में बिल्कुल अनिश्चित और असमंजस की हालत लिए होता है। अर्थात प्रेम उससे भी है और इससे भी है और फिर शायद कहीं नहीं है, और है और है भी तो ऐसा सामयिक कि इधर नज़र चूकी उधर प्रेम गायब। सच्चाई अवश्य होती है लेकिन स्थिरता नहीं होती। इसीलिए तो नूरा कोई निश्चय नहीं कर पाती थी। उसका हृदय नंबरदार के बेटे के लिए धड़कता था और पटवारी के पूत के लिए भी। उसके होंठ नंबरदार के बेटे के होंठों से मिल जाने के लिए बेचैन हो उठते और पटवारी के पूत की आंखों में आंखें डालते उसका हृदय यूं कांपने लगता जैसे चारों ओर समुद्र हो, चारों ओर लहरें हों और एक अकेली नाव हो और नाजुक सी पतवार हो और कोई ना हो, और नाव डोलने लगे, हौले हौले डोलती जाए और नाजुक सी पतवार नाजुक से हाथों में चलती चलती थम जाए और श्वास रुकते रुकते रुक सा जाए और आंखें झुकती झुकती झुक सी जाएं और केश बिखरते बिखरते बिखर से जाएं और लहरें घूम घूम कर घूमती हुई मालूम हो और बड़े बड़े दायरे फैलते फैलते फैल जाएं और फिर चारों ओर सन्नाटा फैल जाए और हृदय एकदम से धक रह जाए और कोई अपनी बाहों में भींच ले। हाय, पटवारी के बेटे को देखने से ऐसी ही हालत होती थी नूरा की, और वो कोई निश्चय न कर पाती थी। नंबरदार का बेटा पटवारी का बेटा, पटवारी का बेटा नंबरदार का बेटा, वो दोनों को वचन दे चुकी थी, दोनों से शादी करने का इकरार कर चुकी थी, दोनों पर मर मिटी थी। परिणाम ये हुआ कि वे आपस में लड़ते लड़ते लहूलुहान हो गए और जब जवानी का बहुत सा लहू रगों से निकल गया तो उन्हें अपनी मूर्खता पर बहुत क्रोध आया और पहले नंबरदार का बेटा नूरा के पास पहुंचा और अपनी छुरी से उसका वध करना चाहा और नूरा की भुजा पर घाव आए और फिर पटवारी का पूत आया, उसने उसकी जान लेनी चाहिए और नूरा के पाँव पर घाव आए, परंतु वो बच गई क्योंकि उस समय वो अस्पताल लाई गई थी और यहाँ उसकी चिकित्सा शुरू हो गई। आखिर अस्पताल वाले भी तो मनुष्य होते हैं। सुंदरता दिलों पर प्रभाव डालती है, इंजेक्शन की तरह उसका थोड़ा बहुत प्रभाव अवश्य होता है।
किसी पर कम, किसी पर अधिक। डॉक्टर साहब पर कम था, कंपाउंडर पर अधिक था। खिलजी नूरा की सेवा में तन मन से लगा रहा। नूरा से पहले बेगमा, बेगमा से पहले रेशमा और रेशमा से पहले जानकी के साथ भी ऐसा ही हुआ था। लेकिन वो खिलजी के असफल प्रेम थे, क्योंकि वे औरतें ब्याही हुई थीं। रेशमा के तो एक बच्चा भी था। बच्चे के अतिरिक्त माता पिता थे और पति थे और पतियों की दुश्मन नज़रें थीं, जैसे जो खिलजी की छाती में घुसकर उसकी आकांक्षाओं के अंतिम कोने तक पहुंच जाना चाहती थीं। खिलजी क्या कर सकता था? विवश होकर रह जाता। उसने बेगमा से प्रेम किया, रेशमा और जानकी से भी। वो प्रतिदिन बेगमा के भाई को मिठाई खिलाता था, रेशमा के नन्हे से बेटे को दिन भर उठाए फिरता था। जानकी को फूलों से बड़ा प्रेम था। वो प्रतिदिन प्रातः उठकर मुंह अंधेरे जंगल की ओर चला जाता और सुंदर फूलों के गुच्छे तोड़कर उसके लिए लाता। सर्वोत्तम औषधियाँ, सर्वोत्तम खाने, सर्वोत्तम देखभाल। लेकिन समय आने पर जब बेगमा अच्छी हुई तो रोते रोते अपने पति के साथ चली गई, और जब रेशमा अच्छी हुई तो अपने बेटे को लेकर चली गई, और जानकी अच्छी हुई तो चलते समय उसने खिलजी के दिए हुए फूल अपनी छाती से लगाए, उसकी आंखें भर आईं और फिर उसने अपने पति का हाथ थाम लिया और चलते चलते घाटी की ओट में गायब हो गई। घाटी के अंतिम छोर पर पहुंचकर उसने मुड़कर खिलजी की ओर देखा और खिलजी मुंह फेर कर वार्ड की दीवार के सहारे से लगकर रोने लगा। रेशमा के विदा होते समय भी वो उसी प्रकार रोया था, बेगमा के जाते समय भी उसी प्रकार, उसी दुख के वशीभूत होकर रोता था। लेकिन खिलजी के लिए न रेशमा रुकी, न बेगमा, न जानकी। और अब कितने वर्षों बाद नूरा आई थी और उसका हृदय उसी प्रकार धड़कने लगा था और ये धड़कन दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाती थी। शुरू शुरू में तो नूरा की हालत बुरी थी, उसका बचना कठिन था, लेकिन खिलजी की अनथक कोशिशों से घाव भरते चले गए, पीप कम होती गई, दुर्गंध दूर होती गई, सूजन गायब होती गई। नूरा की आंखों में चमक और उसके सफ़ेद चेहरे पर स्वास्थ्य की लालिमा आती गई। और जिस दिन खिलजी ने उसकी बाहों की पट्टी उतारी तो नूरा विनय भाव से वशीभूत होकर उसकी छाती से लिपट कर रोने लगी। और जब उसके पाँव की पट्टी उतारी तो उसने अपने हाथ और पाँव में मेहंदी रचाई और आंखों में काजल लगाया और बालों की लटें संवारी तो खिलजी का हृदय प्रसन्नता से चौकड़ियाँ भरने लगा। नूरा खिलजी को दिल दे बैठी थी। उसने खिलजी से शादी का वायदा कर लिया था। नंबरदार का बेटा और पटवारी का बेटा दोनों बारी बारी कई बार उसे देखने के लिए, उससे क्षमा मांगने के लिए, उससे शादी का वचन लेने के लिए अस्पताल आए थे और नूरा उन्हें देखकर हर बार घबरा कर कांपने लगती, मुड़ मुड़ कर देखने लगती और उस समय तक उसे चैन न पड़ता जब तक कि वे लोग चले न जाते और खिलजी उसके हाथ को अपने हाथ में न ले लेता।
और जब वो बिल्कुल अच्छी हो गई तो सारा गांव, उसका अपना गांव उसे देखने के लिए उमड़ पड़ा। गांव की छोरी अच्छी हो गई थी डॉक्टर साहब और कंपाउंडर साहब की कृपा से, और नूरा के माँ बाप बिछे जाते थे और आज तो नंबरदार भी आया था और पटवारी भी, और वे दोनों मूर्ख लड़के भी जो अब नूरा को देख देख कर अपने किए पे पछता रहे थे। और फिर नूरा ने अपनी माँ का सहारा लिया और काजल में तैरती हुई डबडबाई आँखों से खिलजी की ओर देखा और चुपचाप अपने गांव चली गई। सारा गांव उसे लेने आया था और उसके कदमों के पीछे पीछे नंबरदार के बेटे और पटवारी के बेटे के कदम थे, और ये कदम और दूसरे कदम और दूसरे कदम और सैकड़ों कदम जो नूरा के साथ चल रहे थे। खिलजी की छाती की घाटी पर से गुजरते गए और पीछे एक धुंधला धूल से अटा हुआ मार्ग छोड़ गए। और कोई वार्ड की दीवार के साथ लगकर सिसकियाँ लेने लगा। बड़ा सुंदर रोमांच भरा जीवन था। खिलजी बत्तीस रुपये वेतन पाता था, पंद्रह बीस रुपया ऊपर से कमा लेता था। खिलजी जो जवान था, जो प्रेम करता था, जो एक छोटे से बंगले में रहता था, जो अच्छे लेखकों की कहानियाँ पढ़ता और प्रेम में रोता था, कैसा दिलचस्प रोमांच और प्रसन्नता भरा जीवन था खिलजी का। लेकिन कालू भंगी के संबंध में मैं कह सकता हूँ सिवाय इसके कि कालू भंगी ने बेगमा की लहू और पीप से भरी हुई पट्टियाँ धोईं। कालू भंगी ने बेगमा का मलमूत्र साफ किया। कालू भंगी ने रेशमा की गंदी पट्टियाँ साफ की। कालू भंगी रेशमा के बेटे को मक्की के भुट्टे खिलाता था। कालू भंगी ने जानकी की गंदी पट्टियाँ धोईं और प्रतिदिन उसके कमरे में फिनाइल छिड़कता रहा और शाम से पहले वार्ड की खिड़की बंद करता रहा और अंगीठी में लकड़ियाँ जलाता रहा ताकि जानकी को शीत न लगे। कालू भंगी नूरा का पखाना उठाता रहा तीन मास दस दिन तक। कालू भंगी ने रेशमा को जाते हुए देखा, उसने जानकी को जाते हुए देखा, उसने नूरा को जाते हुए देखा, लेकिन वो कभी दीवार से लगकर नहीं रोया। वो पहले तो कुछ क्षणों के लिए हैरान हो जाता, फिर उसी आश्चर्य से अपना सिर खुजाने लगता और जब कोई बात उसकी समझ में ना आती तो वो अस्पताल के नीचे खेतों में चला जाता और गाय से अपनी चिंदियाँ चटवाने लगता। परंतु इसका वर्णन तो मैं पहले कर चुका हूँ, फिर और क्या लिखूँ तुम्हारे बारे में कालू भंगी। सब कुछ तो कह दिया जो कुछ कहना था, जो कुछ तुम रहे हो। तुम्हारा वेतन बत्तीस रुपया होता, तुम मिडिल पास या फेल होते, तुम्हें विरासत में कुछ सभ्यता, संस्कृति, कुछ थोड़ा सा मानव उल्लास और उस उल्लास का शिखर मिला होता तो मैं तुम्हारे संबंध में कोई कहानी लिखता। अब तुम्हारे आठ रुपये में मैं क्या कहानी लिखूं? हर बार उन आठ रुपयों को उलट फेर कर देता हूँ। चार रुपये का आटा, एक रुपये का नमक, एक रुपये का तंबाकू, आठ आने की चाय, चार आने का गुड़, चार आने का मसाला, सात रुपये और एक रुपये बनिए का, आठ रुपये हो गए। कालू भंगी, तुम्हारी कहानी कैसे बनेगी? तुम्हारी कहानी मुझसे ना लिखी जाएगी, चले जाओ। देखो मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूँ।
लेकिन ये मनहूस अभी तक यहीं खड़ा है, अपने पीले पीले गंदे दांत निकाले अपनी फूटी हंसी हंस रहा है। तू ऐसे नहीं जाएगा। अच्छा भाई, अब मैं फिर अपनी स्मृतियों की राख कुरेदता हूँ। शायद तेरे लिए अब मुझे बत्तीस रुपयों से नीचे उतरना पड़ेगा और बख्तियार चपरासी का सहारा लेना पड़ेगा। बख्तियार चपरासी को पंद्रह रुपये वेतन मिलता है और जब कभी वो डॉक्टर या कंपाउंडर या वैक्सीनेटर के साथ दौरे पर जाता है तो उसे डबल भत्ता और सफ़र खर्च भी मिलता है। फिर गांव में उसकी अपनी ज़मीन भी है और एक छोटा सा मकान भी, जिसके तीन ओर चीड़ के ऊंचे ऊंचे वृक्ष हैं। एक सुंदर सा बगीचा है जो उसकी पत्नी ने लगाया है। उसमें उसने कड़म का साग बोया है और पालक और मूलियाँ और शलजम और हरी मिर्चें, बड़ी झल्लें और कद्दू जो गर्मियों की धूप में सुखाए जाते हैं और सर्दियों में जब बर्फ़ पड़ती है और हरियाली मर जाती है तो खाए जाते हैं। बख्तियार की पत्नी ये सब कुछ जानती है। बख्तियार के तीन बच्चे हैं। उसकी बूढ़ी माँ है जो सदैव बहू से झगड़ा करती रहती है। एक बार बख्तियार की माँ अपनी बहू से झगड़ा करके घर चली गई थी। उस दिन आकाश पर गहरे बादल छाए हुए थे, मारे पाले के दांत बज रहे थे। घर से बख्तियार का बड़ा लड़का अम्मा के साथ दादी के चले जाने की सूचना लेकर दौड़ता दौड़ता अस्पताल आया था। बख्तियार उसी समय अपनी माँ को वापस लाने के लिए कालू भंगी को साथ लेकर चल दिया था। वे दिन भर उसे जंगल में ढूंढते रहे, वो और कालू भंगी और बख्तियार की पत्नी। बहू अपने किए पर पछता रही थी, अपनी सास को ऊंची आवाज़ें देने के साथ साथ रोती जाती थी। आकाश पर बादल छाए हुए थे और सर्दी से हाथ पैर सुन्न हुए जाते थे और पांव तले चीड़ के सूखे झूमर फिसले जाते थे। फिर वर्षा शुरू हो गई, बर्फ़ पड़ने लगी और फिर चारों ओर गहरी चुप्पी छा गई और जैसे एक गहरी मृत्यु ने अपने दरवाजे खोल दिए हों और बर्फ़ की परियों को पंक्ति में बाहर धरती पर भेज दिया हो। बर्फ़ के गोले धरती पर गिरते गए, मौन, शांत, सफ़ेद मखमल घाटियों, वादियों और चोटियों पर फैल गईं। अम्मा, बख्तियार की पत्नी जोर से चिल्लाई। अम्मा, बख्तियार चिल्लाया। अम्मा, कालू भंगी ने आवाज़ दी। जंगल गूंज कर मौन हो गया। फिर कालू भंगी ने कहा, मेरा ख्याल है वो नक्कर गई होगी तुम्हारे मामू के पास। नक्कर से दो कोस इधर उन्हें बख्तियार की अम्मा मिली। बर्फ़ गिर रही थी और वो चली जा रही थी। गिरती पड़ती, लुढ़कती, थमती, हाँफती, कांपती आगे बढ़ती चली जा रही थी। और जब बख्तियार ने उसे पकड़ा तो एक क्षण के लिए उसने प्रतिरोध किया, फिर वो उसकी बाह पर गिरकर मूर्छित हो गई और बख्तियार की पत्नी ने उसे थाम लिया और रास्ता भर वे उसे बारी बारी से उठाते चले आए, बख्तियार और कालू भंगी। और जब लोग वापस घर पहुंचे तो बिल्कुल अंधेरा हो चुका था और उन्हें वापस आते देखकर बच्चे रोने लगे और कालू भंगी एक ओर खड़ा हो गया और अपना सिर खुजाने लगा और इधर उधर देखने लगा।
फिर उसने धीमे से दरवाज़ा खोला और वहाँ से चला आया। हाँ, बख्तियार के जीवन में भी कहानियाँ हैं, छोटी छोटी सुंदर कहानियाँ, लेकिन कालू भंगी, मैं तुम्हारे बारे में क्या लिख सकता हूँ? मैं अस्पताल के प्रत्येक व्यक्ति के बारे में कुछ ना कुछ अवश्य लिख सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे संबंध में इतना कुछ कुरेदने के बाद भी समझ में नहीं आता कि तुम्हारा क्या किया जाए। भगवान के लिए अब तो चले जाओ, बहुत सता लिया तुमने। लेकिन मुझे मालूम है ये जाएगा नहीं। इसी प्रकार मेरे मस्तिष्क पर हमेशा सवार रहेगा और मेरी कहानियों में अपनी गंदी झाड़ू लिए खड़ा रहेगा। अब मैं समझता हूँ कि तू चाहता क्या है। तू वो कहानी सुनना चाहता है जो अभी हुई ही नहीं, लेकिन हो सकती थी। मैं तेरे पाँव से आरंभ करता हूँ। सुन, तू चाहता है ना कि कोई तेरे गंदे खुरदुरे पाँव धो डाले, धो धो कर उनसे गंदगी दूर करे, उनकी बीमारियों पर मरहम लगाए। तू चाहता है तेरे घुटनों की उभरी हुई हड्डियाँ मांस में छिप जाएं, तेरी जांघों में कठोरता और बल आ जाए, तेरे पेट की मुरझाई हुई सलवटें गायब हो जाएं, तेरी कमज़ोर छाती के धूल से अटे हुए बाल गायब हो जाएं। तू चाहता है कोई तेरे होठों में रस डाल दे, कोई उन्हें वाक शक्ति प्रदान कर दे, तेरी आंखों में चमक डाल दे, तेरे गालों में लहू भर दे, तेरी चिंदियों को घने बालों से ढक दे, तुझे साफ सुथरे वस्त्र दे दे, तेरे इर्द गिर्द एक छोटी सी दीवार खड़ी कर दे, सुंदर स्वच्छ, उसमें तेरी पत्नी राज करे, तेरे बच्चे कह कहे लगाते फिरें। जो कुछ तू चाहता है वो मैं नहीं कर सकता। मैं तेरे टूटे फूटे दांतों की हंसी पहचानता हूँ। जब तू गाय से अपना सिर चटवाता है तो मुझे मालूम होता है कि तू अपनी कल्पना में अपनी पत्नी को देखता है, जो तेरे बालों में अपनी उंगलियां फेर कर तेरा सिर सहलाती हैं। यहाँ तक कि तेरी आंखें बंद हो जाती हैं, तेरा सिर झुक जाता है और तू उसकी कृपालु गोद में सो जाता है। और जब तू मेरे लिए आग पर धीरे धीरे भुट्टा सेकता है और मुझे जिस प्रेम और स्नेह से वो भुट्टा खिलाता है, तू अपने मस्तिष्क की गहराई में उस नन्हे बच्चे को देख रहा होता है जो तेरा बेटा नहीं है, जो अभी नहीं आया, जो तेरे जीवन में कभी नहीं आएगा, लेकिन जिससे तूने एक बाप की तरह प्रेम किया है, तूने उसे गोदी में खिलाया है, उसका मुंह चूमा है, उसे अपने कंधे पर बिठाकर संसार भर में घुमाया है। देख लो, ये मेरा बेटा, ये है मेरा। और जब ये सब कुछ तुझे नहीं मिला तो तू सबसे अलग होकर खड़ा हो गया और आश्चर्य से अपना सिर खुजाने लगा और तेरी उंगलियां आप ही आप गिनने लगीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ रुपये। मैं तेरी वो कहानी जानता हूँ जो हो सकती थी लेकिन हो ना सकी, क्योंकि मैं कहानीकार हूँ। मैं एक नई कहानी गढ़ सकता हूँ, एक नया मनुष्य नहीं गढ़ सकता। उसके लिए मैं अकेला काफ़ी नहीं हूँ। उसके लिए कहानीकार और उसका पढ़ने वाला और डॉक्टर, कंपाउंडर और बख्तियार और गांव के पटवारी और नंबरदार और दुकानदार और शासक और राजनीतिज्ञ और मजदूर और खेतों में काम करने वाले किसान, प्रत्येक व्यक्ति की लाखों करोड़ों अरबों व्यक्तियों की इकट्ठी सहायता चाहिए। मैं अकेला विवश हूँ, कुछ नहीं कर पाऊँगा। जब तक हम सब मिलकर एक दूसरे की सहायता ना करेंगे ये काम ना होगा। और तू इसी प्रकार अपनी झाड़ू लिए मेरे मस्तिष्क के दरवाजे पर खड़ा रहेगा।
और मैं कोई महान कहानी ना लिख सकूँगा जिसमें मानव आत्मा का पूर्ण उल्लास झलक उठे और कोई मेमार महान भवन ना बना सके जिसमें हमारी जाति की महानता अपने शिखरों को छू ले और कोई ऐसा गीत ना गा सकेगा जिसकी गहराइयों में विश्व का सारा रहस्य छलक छलक जाए। ये भरपूर जीवन संभव नहीं जब तक तू झाड़ू लिए यहाँ खड़ा है। अच्छा है खड़ा रह, फिर शायद कभी वो दिन आ जाए कि कोई तुझसे तेरी झाड़ू छुड़ा दे और तेरे हाथों को नरमी से थाम कर इंद्रधनुष के उस पार ले जाए। अभी आप सुन रहे थे कृष्ण चंद्र जी की लिखी हुई कहानी कालू भंगी।